जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि यूपी पुलिस कांस्टेबल का जो पेपर है वो लीक हुआ था सत्रह तारीख और अठारह तारीख का। इसी बीच दोस्तों छात्रों ने बहुत ज़्यादा सवाल उठाए थे सरकार पर और सरकार से दोस्तों यहाँ पर दोबारा से पेपर कराने की मांग करी, लेकिन सरकार इस बात को बिल्कुल दोस्तों नाकरार समझ रही है और बोल रही है कि पेपर लीक नहीं हुआ है। जी हाँ, तो अब इस बीच दोस्तों एंट्री हो चुकी है एक ऐसे दिग्गज की जो यहाँ पर योगी सरकार को सीधी सीधी चेतावनी देते नजर आ रहे हैं। जी हाँ, कि पेपर लीक हुआ है और पेपर दोबारा ही होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों ये आप देख सकते हैं कि लगातार जो यहाँ पर सॉल्वर हैं वो गिरफ्तार हो रहे हैं और पेपर पहले ही व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जा रहा है। ये आप स्क्रीनशॉट भी देख पा रहे हैं इस तरीके से दोस्तों। और सरकार बोल रही है कि टेलीग्राम पर एडिट की सुविधा का प्रयोग करके ये सब स्क्रीनशॉट दिखाए जा रहे हैं। लेकिन इसी बीच दोस्तों अब एंट्री हो चुकी है यहाँ पर अखिलेश यादव जी की। जी हाँ, अब अखिलेश यादव ने दोस्तों सीधे सीधे योगी सरकार पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने योगी सरकार को डायरेक्ट चेतावनी दे दी है कि अब अगर आपने यहाँ पर पेपर लीक कराया है तो पेपर को दोबारा ही कराइए। मैं अब आपको सुनाता हूं दोस्तों कि आपको दिखाता हूं कि योगी जो योगी और यहाँ पर अखिलेश यादव हैं उस आमने सामने आए हैं और उन्होंने दोस्तों खुली चेतावनी दे दी है योगी सरकार को। चलिए दोस्तों जानते हैं क्या कुछ कहा है अखिलेश यादव ने। तो देखिए दोस्तों, माननीय अखिलेश यादव जी ने क्या कहा है उसके बारे में जानते हैं। उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर दोस्तों लिखा है कि यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा दो हज़ार चौबीस के सभी सत्रों का पेपर लीक होने की खबर सोशल मीडिया पर स्क्रीनशॉट के साथ फैल रही है, जिसमें लाखों बेरोजगार युवाओं में आक्रोश का माहौल है। पिछली अन्य परीक्षाओं की तरह इस बार भी रोजगार देने के नाम पर पेपर लीक होने की जो आशंका थी वो सच होकर समाचारों के रूप में सामने आ रही है। जी हाँ दोस्तों, जैसा पिछली बार होता था कि हर पेपर लीक होता था, ऐसे ही ये पेपर भी यहाँ पर लीक किया है। उन्होंने आगे दोस्तों योगी सरकार पर सवाल खड़े करते हुए कहा है कि भाजपा सरकार बेरोजगारों के सब्र का इम्तिहान ले। विपरीत परिस्थितियों में जिस प्रकार युवा किसी तरह परीक्षा की तैयारी करते थे, लेकिन भाजपा राज में उनके साथ हमेशा मजाक सा ही होता है। लगा लगता है कि भाजपाइयों ने परीक्षा को पैसे कमाने का कारोबार बनाकर रख दिया है। जी हाँ बिल्कुल, उन्होंने दोस्तों बिल्कुल यहाँ पर पेच कसते हुए सरकार पर सामने सवाल कसते हुए कहा है कि भाई साहब पैसे बनाने का जो कारोबार है उन्होंने इसको बनाकर रख दिया है। क्योंकि आपको पता है दोस्तों चार सौ रुपये फीस और दोस्तों यहाँ पर पचास लाख फॉर्म गुणा कर लीजिए दोस्तों, करोड़ों में पैसे आ जाते हैं। तभी तो ऐसे राजनीतिक प्रश्रय प्राप्त लोगों के खिलाफ कोई निर्णायक कार्रवाई नहीं होती और हर परीक्षा में यही खेल यही खेल खेला जाता है। यानी उन्होंने बोला है कि हर परीक्षा में यही होता है। पिछली बार दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस में भी री एग्जाम कराया गया और इस बार भी योगी सरकार इस एग्जाम को अच्छे से नहीं करा पाई। अब दोस्तों आगे उन्होंने लिखा है कि भाजपा ने युवक युवतियों का विश्वास खो दिया है। इस लोकसभा चुनाव में युवा भाजपा को पदमुक्त कर देंगे। युवा ये कहता युवा ये कहता आज का नहीं चाहिए भाजपा। ये उन्होंने दोस्तों नारा दिया है, युवा ये कहता आज का नहीं चाहिए भाजपा। यानी दोस्तों उन्होंने सीधे सीधे योगी सरकार को बोला है कि चेतावनी दे दी है कि आपसे कोई पेपर सही से नहीं हो रहा है। और यहाँ पर दोस्तों अखिलेश यादव ने सवाल उठाए हैं और नीचे उन्होंने दोस्तों ये लिखा है कि सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर हुआ लीक, परीक्षा निरस्त कराने के लिए सी एम योगी को लिखा पत्र, एफ आई आर कराई जाए। परीक्षा निरस्त कराने के लिए दोस्तों यहाँ पर जो है पत्र भी लिखा है और F I F I R भी कराया जाए, ये दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं, ठीक है। यानी परीक्षा निरस्त कराने को लेकर दोस्तों यहाँ पर जो है इनके लिए अब जो है एक दोस्तों यह पत्र लिखा गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये पत्र किसको लिखा गया है, योगी सरकार को लिखा गया है, ठीक है। अब यहाँ पर योगी सरकार इस पेपर को लीक कराती है या नहीं कराती है, क्योंकि विपक्ष का भी दोस्तों साथ मिल चुका है, ठीक है। और यहाँ पर राहुल गांधी ने रैली में भी दोस्तों एक स्टूडेंट को प्रयागराज में अपनी रैली में दोस्तों वहाँ अपने ऊपर अपने मतलब अपने ऊपर वहाँ पर वैन पर ऊपर बुलाकर दोस्तों पूछा कि बताइए आपका पेपर लीक हुआ है या नहीं हुआ है, तो छात्र ने दोस्तों सरकार की पोल खोल दी। तो यहाँ पर दोस्तों एक अखिलेश यादव जी और दोस्तों राहुल गांधी जी दोनों मिलकर अब इस एग्जाम की दोस्तों जो पेपर लीक हुआ है इसकी पूरी तरह दोस्तों सरकार को घेर चुके हैं। अब योगी सरकार ट्विटर हैंडल पे भी दोस्तों योगी सरकार को यहाँ पर स्टूडेंट घेर चुके हैं, यानी चारों तरफ से योगी सरकार घिरती नजर आ रही है। विपक्ष का भी साथ मिल चुका है और दोस्तों साथ में यहाँ पर योगी सरकार को अखिलेश यादव और दोस्तों राहुल गांधी, चुनावी मुद्दा भी है दोस्तों मेरे भाई, क्योंकि अखिलेश यादव ने पहले भी सवाल खड़े किए थे जब एज में छूट नहीं मिली थी तो एज में छूट मिली थी। आपको पता होगा कि अखिलेश यादव ने ही सवाल खड़े किए थे कि एज में छूट क्यों नहीं मिल रही है। उसके बाद ही दोस्तों एक दो दिन बाद ही यहाँ पर एज में छूट भी मिल गई थी। अब अखिलेश यादव ने ही दोस्तों सवाल खड़ा किया है, भर्ती में जो है ये सेंधमारी जो हुई है, यहाँ पर जो लीक हुआ है पेपर, इसको दोबारा कराया जाए। अब ये दोबारा भी हो सकता है। जितने भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देख रहे हैं अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर देना, क्योंकि कभी भी दोस्तों आपका जो पेपर है वो फिर से हो सकता है, क्योंकि सरकार दोस्तों इस बार जो है लोकसभा चुनाव के लिए तैयारियां कर रही है। तो जैसा कि दोस्तों कोई भी कमी नजर आएगी वो तुरंत तत्काल फैसला लेगी, ठीक है। तो अपनी कमी दोस्तों बरकरार, अपनी जो तैयारी है उसको बरकरार रखें। ऐसा नहीं है कि आपका एग्जाम हो गया है तो छोड़ दें तैयारी, तैयारी को बरकरार करते रहें, कम पढ़ें लेकिन तैयारी बरकरार रखें, ठीक है। तो कभी भी दोस्तों एग्जाम जो है निरस्त हो सकता है, परीक्षा की डेट कभी भी दोबारा आ सकती है और आपका एग्जाम फिर से भी कराया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो आप सभी को बस इतना ही बोलना था कि आप इस बारे में क्या सोचते हैं, आपका पेपर लीक हुआ है या नहीं हुआ है, आपका क्या मानना है इस वैकेंसी पर, आपको इस कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है और इस वीडियो को दोस्तों अपने दोस्तों में भी शेयर करना है। जय हिंद, वंदे मातरम।